गौरांगे संफामा पर आपकी राय क्या है दो दिनों में इसमें 8-9% की भरत हमने देखी और आई रिमेंबर आपने पहले भी इपने व्यूस जब भी संफामा पर शेयर की हाँ पॉजिटिव रहे हो और आपका कहना ये रहा है कि हलोल प्लांट को लेकर अगर कोई भी रेज रेजुशन आया तो वे पॉजिटिव ट्रिगर होगा रेजुशन भली न आया हो लेकिन कामपनी अपने कई की प्रोड़क्ट्स को हलोल प्लांट से दूसरे प्लांट में शिफ्ट करने का प्लान कर रहे हो और ये पॉजिटिव हो सकता है क्योंकि 10-15% रेविन्यूस अगर कारण वर्ष नीचे कोई घंबिर परिस्ति होती है और फिसलता भी है तो उस सुरत अहल में भी निवेश नाया करने के लिए बनाए अब यह जो हलोल प्लांट का मुद्दा है जो मुझे काफी चिंतित कर रहा है अगर मैनेजमेंट ने जब तिमाई नतीज आये थे तब सिंग्वी साब ने खुद बायान दिया था कि कोशिश लगातार कर रहे हैं हलोल प्लांट के रिजलूशन और जो भी मुद्दे हैं उनको सही तरीके से ठीक्टा करने के लिए ताकि जल से जल दिये यूएस एफडिये के जो प्रतिनी दिये उनको बुलाएं और वाफ करना चाहिए ताकि दूसरे प्लांट में भी ऐसी कोई सवाल या निशान खड़े ना हो हमारा लक्ष का करीबन 850 से लेकर के 920 का है और अगर कुछ गतिविदी सुधरी खबरों को लेकर के तो शायद ये लक्ष उपर के तरफ रिवाइस करेंगे हम तो हाल फिलाल बने रह तो और अगर गिरावट आती है तो नहीं खरीदारी भी कर सकते हैं ठीक है जै आपकी रिकमेंडिशन के आज के शेयर कौन से हैं डेरिवड़े एक स्पारी को ध्यान में रखते हुए किसमें करें प्लस और किसको करें शाट वेल इंपी लॉंग करने की सला रहेगी पेट्र जाने के शाट प्लस रहेगा लागे बॉपन अजर आये एक सला के शाट पर राइसें अशें पेंडम इंपर राइस चैनल में से ब्रेक डाउँ देखने मिला साथी साथ लॉर भॉट उब्टम फ़र्मिशन लास्ट प्रिडिग सेशन में में रखनी से लाइन नजर आये अ पर इसको शॉट करके चल सकते हैं, बताइए पुजा, जी असारे कॉल्स में खरेदारी की राहे हैं, जादा तर रुझान जांकारों का इन्वेस्टर पॉइंट से कुछ व्यू ले लेते हैं, इन्होंने भार फिनांशल इंक्लूजिन में खरेदारी करने की राहे दी है, इस टॉक्रवार को भी अच्छी रहली देखने को मिली थी इस टॉक में आज बेंका मानना है कि 890 तक के लेवल्स इस टॉक में देखने को म और इलाइस कैपिटल में इनकी खरेदारी करने की राहे है, शुक्रवार को भी करीब 5-6% की रैली इस टॉक में देखने को मिली थी, आज बे अच्छी रैली देखने की उमीद है, 540 के लेवल्स इस टॉक में देखने को मिल सकते हैं, IDBI कैपिल से इप कॉल्स डिसकस कर ले और इनका मानना है कि आज के कारोबारी सत्रे में करीब 3% का रेटन इस टॉक आपको कमा के दे सकता है, 490 के आसपास के लेवल्स इस टॉक में देखने की उमीद है, 468 का स्टॉप लॉस लगा कर चलने की राहे होगी, चोईस बोकिंग ने डिश्मैन फार्मा में खरेदारी करने की राहे दी है, 235 के लेवल्स देखने की उमीद है और 214 का स्टॉप लॉस लगा कर चलने की राहे है, बॉम्बे बर्मा इनका अगला बाइक कॉल है, 660 का टागेट दिया इन्होंने और 620 का स्टॉप लॉस लगा कर चलने की राहे हैं, और आखरी कॉल में एक और MBFC स करने की राहे दी है, ये स्टॉक आज आपने रडार पे रहे कुछ देर पहले जैठकर भी इसमें खरिदारी की बात कर रहे था, काफी सारे जांकार आज स्टॉक में बुलिश दिखाई दे रहे हैं, 416 के लेवल्स इंका मानना है स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं, 394 का स स्टॉप लगा कर चलने की राहे होगी, और आखिर में इनका व्यू है जेनेसिस इंटरनाशनल पर यहां पर भी अच्छी तेजी देखने की उमीद है, 183 के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, 162 का स्टॉप लगा कर चलने की राहे हैं, ठीक है, ये कुछ एक रिकमेंडेश बन रहा है, ये 500 किलोमेटर के बीच का एक कॉरिडर होगा, लेकिन इसमें 21 किलोमेटर ऐसा होगा, जो कि समुदर के नीचे बनेगा, ये बड़ा इंटरस्टिंग फैक्ट है, और इसके लिए काम काज होना भी शुरू हो गया है, हो सकता है, तीन फेस में समुदर के अंदर के नीचे से मिलेगा, जिसको लेकर अब काम काज शुरू हो गया है, तो रेलवे, बुलेट ट्रेन को काफी गंभीरता से या करते हो या हो सकता है, जो पालेट प्रजेक्ट के तोर पर ही हो रहा है, ये एक सक्सेस्फुल स्टोरी रहे और आगे चलके एक नया इतिहास भार उसके बाद देश के हर दूसरे शहर मेट्रो से आपको जुड़ते हो दिखें, इसलिए चलेंजिस होते हैं, ये शाय सरकार भी समझ रही है, देश के पॉलिटिकल बिरोक्रेसी भी समझती है, लेकिन जो खबर है वो काफ़े इंटरस्टिंग है, 21 किलोमेटर का स्टेच रही है, एक बैठक होई उदेपूर में, जिसमें एक पार कर लिया हमने जो हर्डल जिसे कहते हैं, वो ये था कि कमपन्सेशन तूड़ स्टेट्स, जो राज्य को पांच साल में जितना भी टेक्स का नुकसान होगा, वो कमपन्सेशन देगी के अंदर सरकार, तो एक इसको फिक्स करने की बात हो सकती है, इसको लेकर ज़्यादा मदभीत होना, क्योंकि इसमें ज़्यादा सुख बुगाट या फिर विपक्ष के दरफ से ज़्यादा इश्यूज भी नहीं रेज किये गए थे, तो जी एस्टी एक जुलाई को लागू हो सकता है, इसको लेकर जो सरकार के गंभीरता हो दिख रही है, क्योंकि अब हर एक बैटक करेंगा कि किसी नहीं किसी डिसीजन पर आके रुक रही है, जैसे कि कमपनसेशन पर आके रुकी और अगली बैटक हो सकता है, रेश्यो उसको फाइनल करने पर आके रुक जाए, तो यह बहुत इंपॉट मंतरी का अपना कॉन्फिडेंस भी जो एक जुलाई की तारीक को लेकर था, वो भी काबले तारीफ था और बजार ने रेक्शन भी दिया, जब जब एक बैठक होगी या कंप्लीट होगी, बजार पे इसका रेक्शन आएगा या फेर आप सीधा ही एक जुलाई पर देखें है, बिल्कुल हमारा जो GDP growth rate है, वहाँ पे एक से डेट परसेंट का इजाफा हो सकता है, तो डिफिनेटली पूरे market के लिए positive होगा, बाकि जो specific sectors है, जहाँ पे इसका एक benefit देखने को मिलेगा, जैसे logistics है, वो आज जैसे positive news आती है, तो logistics पूरा sector ही limelight में आ जाता है, और उस सब sectors पे बिल्कुल तेजी बनेगी और overall market के लिए बिल्कुल positive है,